नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं r41 homeopathic combination के बारे में, जिसको माना जाता है कि ये सेक्सुअल वीकनेस को बहुत अच्छे से इम्प्रूव करता है और आपके शरीर में मर्दाना कमजोरी जिसे जो शब्द इस्तेमाल होता है, यानी लैक ऑफ वाइटैलिटी को इम्प्रूव करने की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। तो चलिए इस वीडियो में इसी के ऊपर चर्चा करेंगे और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप दो चीज़ों के ऊपर फोकस ज़रूर करिए। नंबर वन कि इसकी सही डोसेज क्या होनी चाहिए, नंबर टू ये वास्तव में इतना इफ़ेक्टिव क्यों है और इसके इतने अच्छे रिजल्ट्स क्यों हैं। और तीसरी बात पर भी नज़र ज़रूर रखिएगा कि हम ऐसा क्या करें, ऐसी कौन सी डाइट लें जो इस दवा के साथ में अगर हम कंटिन्यू करें तो हमें और बेहतर रिजल्ट्स मिलें। तो चलिए इन तीनों चीज़ों के ऊपर डिस्कस करेंगे और आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको मेरी बात समझ में आए तो मुझे थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर ये r41 homeopathic combination क्या है। देखिए r41 ये Reckeweg कंपनी द्वारा बनाया गया लैक ऑफ वाइटैलिटी का एक कॉम्बिनेशन है। ये मेल्स की सेक्सुअल स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करने के लिए बनाया गया कॉम्बिनेशन है और जो दवाइयाँ इसमें इस्तेमाल हुई हैं, जो कॉम्बिनेशन बनाया गया है, उसका बैलेंस इस तरह रखा गया है कि ये आपके हर तरह की मेल सेक्सुअल वीकनेस की परेशानियों को सॉल्व कर पाए। जैसे कौन कौन सी प्रॉब्लम्स हम लोगों को रहती हैं, नाइटफॉल की शिकायत रहती है जिसे हम स्पर्मेटोरिया बोलते हैं, ये अक्सर हो जाता है, प्री मैच्योर इजैकुलेशन हो जाता है, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन हो जाता है यानी बहुत जल्दी डिस्चार्ज हो जाता है, या फिर जब जो हमारे अंदर स्ट्रेंथ होती है हमारे पेनाइल रीजन की, वो स्ट्रेंथ जो है वो हमारी कमज़ोर हो जाती है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स कहीं ना कहीं हमें महसूस होती हैं। इसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि जो ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स जो हमारी स्ट्रेंथ रहती है, बॉडीली स्ट्रेंथ, वो बहुत जल्दी एग्जॉस्ट हो जाती है। और इतना ही नहीं, कई बार ऐसा हो जाता है कि हम प्रॉपरली उस इंटरकोर्स को एंजॉय नहीं कर पाते। तो ये सारी जो प्रॉब्लम्स होती हैं कहीं ना कहीं मेल्स इनको सब चीज़ों को ज़रूर फेस करते हैं। बहुत सारे हमारे यंगस्टर्स भी ऐसे हैं जिनको ये सब परेशानियां होती हैं, स्पेशली जब उनको प्री मैच्योर इजैकुलेशन हो जाता है या फिर स्पर्मेटोरिया या नाइटफॉल हो जाता है, या फिर वो बहुत अच्छी डाइट ले रहे हैं लेकिन उसके बाद भी उनकी बॉडी कोप अप नहीं कर रही है, उनका स्टैमिना बहुत ज़्यादा पुअर हो रहा है, बहुत अच्छे से उतनी एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं, उतना काम नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारे हमारे ओल्ड एज के भी ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको इस तरह की परेशानी होती है कि उनके अंदर जो प्रॉपर शरीर में जिसे एक ताकत कहना चाहिए वो ताकत उन्हें महसूस नहीं होती, नसों में कमज़ोरी महसूस रहती है, हर समय ढीलापन सा महसूस होता है, वीकनेस ही महसूस रहती है, सोने का मन करता रहता है, किसी काम में की इच्छा नहीं करती। और इतना ही नहीं, बहुत सारे ऑफिस गोइंग लोग भी ऐसे हैं जो कि उस स्ट्रेस को झेल रहे हैं और वो स्ट्रेस की वजह से अपनी लाइफ को एंजॉय नहीं कर पा रहे, अपने सेक्सुअल वीकनेस की प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पा रहे। तो आप सभी तरह के पेशेंट्स के लिए ये कॉम्बिनेशन काफ़ी इफ़ेक्टिव साबित हो सकता है और इसीलिए आपको r41 को चूज़ करना चाहिए। अब चर्चा कर लेते हैं कि भाई ये r41 के अंदर ऐसी कौन सी दवाइयाँ हैं जो इसे बहुत ज़्यादा बेहतर बनाती हैं। देखिए, सबसे पहली मेडिसिन है इसके अंदर एसिड फॉस्फोरिकम। एसिड फॉस्फोरिकम हमारी बॉडी की जो इनर वीकनेस होती है, खासकर हमारी जो मसल वीकनेस रहती है, उसकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है। और जो सेक्सुअल डेबिलिटी आ जाती है, जैसे जिन बच्चों में स्पर्मेटोरिया जल्दी हो जाता है या डिस्चार्जेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं या थोड़े से डिस्चार्ज के बाद भी वीकनेस आ जाती है, उनकी एक बहुत अच्छी मेडिसिन है एसिड फॉस्फोरिकम। अब एग्नस कैस्टस दूसरी मेडिसिन है यहाँ पर। एग्नस कैस्टस वो दवा है जो कि हमारे मेल सेक्सुअल न्यूरेस्थेनिक वीकनेस यानी नसों की वजह से होने वाली कमजोरी को और बेहतर बनाती है। जैसे ओल्ड एज पेशेंट्स जो हमारे हैं, जिनको नसों में कमजोरी हो जा रही है, एज रिलेटेड डेबिलिटी आ रही है, उनके लिए एग्नस कैस्टस एक बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसके अलावा जो यहाँ पर तीसरी बहुत अच्छी दवा है उसका नाम है डेमियाना। अब देखिए, डेमियाना हम सब जानते हैं कि डेमियाना सिर्फ होम्योपैथी में ही नहीं और भी कई सारी मेडिकल साइंस में डेमियाना को बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट मेडिसिन माना गया है, क्योंकि ये all round male sexual condition को इम्प्रूव करने की दवा है और इससे आपके शरीर की जो ताकत होती है, जो मेल सेक्सुअल वीकनेस रहती है, उसमें बहुत अच्छा इंप्रूवमेंट आता है और लगभग सभी तरह की कंप्लेंट्स के ऊपर ये एक बहुत ही अच्छा इक्वल रिएक्शन शो करती है और बहुत अच्छे रिजल्ट्स भी देती है। अब जो नेक्स्ट मेडिसिन यहाँ पर है दैट इज़ फॉस्फोरस। अब देखिए, अगर आपकी बॉडी कुछ इस तरह की हो गई है कि वहाँ पर कमज़ोरी आ रही है, बार बार लेटे रहने का मन कर रहा है, इच्छा कम हो गई है, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि जो लैक ऑफ इंटरेस्ट आपके अंदर आता जा रहा है, या बहुत जल्दी आपके अंदर वीकनेस, सडन वीकनेस आ जाती है, अगर आप थोड़ी सी भी अगर इंटरकोर्स करते हैं या आप जब बहुत कभी आपका हल्का सा भी डिस्चार्ज हो जाता है उसके बाद भी बहुत ज़बरदस्त वीकनेस आ जाती है, लेटे रहने का मन करता है, और कई बार ऐसा भी होता है कि इसकी वजह से हमारे ब्लड प्रेशर के ऊपर भी फ़र्क पड़ जाता है और इनफैक्ट हमारे रेस्पिरेटरी रेट, हमारी सांस भी बहुत तेज़ी से चलने लग जाती है। तो इस तरह की वीकनेस की दवा है फॉस्फोरस। अब जो नेक्स्ट मेडिसिन है यहाँ पर दैट इज सीपिया। सीपिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है क्योंकि यहाँ पर पेशेंट्स के अंदर इंडिफरेंस आता है। इंडिफरेंस मतलब आपकी अपने सेक्सुअल पार्टनर को टच करने की मन नहीं करेगा, उनसे बात करने का मन नहीं करेगा। कई बार जो यंगस्टर्स होते हैं वो फीमेल्स जो होती हैं उनसे कई बार दूर रहने की उनकी इच्छा करती है, पास जाने का मन नहीं करता। उसका रीज़न ये है, जैसे ही वो जाते हैं तो फ़ौरन हल्का सा डिस्चार्ज होने लग जाता है या फिर बहुत जल्दी इरेक्शन होता है और उतनी ही जल्दी फॉल कर जाता है। तो जो हमारे अंदर का जो ये, इसे हम कहेंगे कि एक इनकॉम्पिटेंसी है, उस इनकॉम्पिटेंस की वजह से हमारे अंदर इंडिफरेंस आने लग जाता है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल रहता है। इसके अलावा टेस्टिस, अब देखिए मैं पहले भी बता चुका हूँ एक वीडियो के अंदर कि जो टेस्टिस नाम की होम्योपैथिक मेडिसिन है ये एक नोसोड है और इस ये हमारे बॉडी में जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है उसके ऊपर बहुत ही अच्छा काम करता है। बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की वजह से होने वाली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है। इसी वजह से इसे आर एटी नाइन जो कि हेयर केयर drops है वहाँ पर भी इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा जो एक कुछ दो और इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं उनमें से एक है चाइना। अब हम जानते हैं कि अगर हमारे शरीर में डेबिलिटेटिंग कंडीशन आ रही है, यानी सपोज हमारा लिवर वीक हो रहा है या फिर हमारी बॉडी में किसी भी डिजीज़ के बाद से कमज़ोरी आ रही है, शरीर में मांसपेशियों में कमज़ोरी है, हमारे पेट में कमज़ोरी हो रही है, इसके अलावा जो हमारी स्ट्रेंथ है प्रॉपरली जिसे हम असली ताकत कहते हैं वो निकल कर नहीं आ रही है, तो वहाँ पर चाइना बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। इसके अलावा कोनियम जो नेक्स्ट मेडिसिन है यहाँ पर, ये उन पेशेंट्स की दवा है जहां पर नसों में कमजोरी हो जाती है, यानी नर्व्स, न्यूरैल्जिक वीकनेस। अब हो जाए न्यूरैल्जिक वीकनेस आपको सर्वाइकल में हो रही हो या आपको हाथों में हो रही हो, कंपन हो रहा हो और वो न्यूरैल्जिक वीकनेस की वजह से आपकी सेक्सुअल स्ट्रेंथ के ऊपर असर पड़ रहा हो, तो वो उन चीज़ों को कवर करती है। तो देखिए ये एक बहुत ही मल्टी मॉडल कॉम्बिनेशन है जो कि हर तरह से आपके सेक्सुअल वीकनेस को कंट्रोल करने का और सेक्सुअल कंप्लेंट्स को ठीक करने का या इम्प्रूव करने के लिए मददगार साबित होता है। इसीलिए r41 को एक अच्छा कॉम्बिनेशन माना गया है। अब सवाल जैसे मैं पहले भी बता चुका हूं, और क्या करें कि r41 के साथ आपको और बेहतर रिजल्ट्स मिले। How to get the best results out of r41। देखिए सबसे पहले ज़रूरी बात है आपके लिए समझना कि r41 अकेले यूज़ नहीं करनी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि आपने सुना है कि r41 एक अच्छी दवा है या फिर आपने इस वीडियो को देखा है, तो आप अपने डॉक्टर, जो भी नियर बाय डॉक्टर है, उससे सलाह लें, उनसे बात करें, उन्हें अपनी तकलीफ़ बताएं और उनके अकॉर्डिंग आपके सिम्टोमेटोलॉजी के हिसाब से जो बेटर मेडिसिन आ रही है उस बेटर मेडिसिन को ज़रूर चूज़ करें, क्योंकि अगर आप उससे और बेहतर रिजल्ट चाहते हैं, अच्छे रिजल्ट चाहते हैं, तो आपको अपने सिम्टोमेटोलॉजी के हिसाब से, तकलीफ़ों के हिसाब से दवा चाहिए। कॉम्बिनेशंस के पीछे अकेले आपको नहीं भागना चाहिए। तो जब आप एक प्रॉपर दवा लेंगे, उस दवा के साथ में इस कॉम्बिनेशन को इस्तेमाल करेंगे, तो दोनों दवाइयाँ एक साथ जब काम करेंगी आपके रिजल्ट्स बॉडी में और बेहतर आएंगे, जल्दी आएंगे। इसके अलावा हमें क्या करना चाहिए, हमें एक्सरसाइज और डाइट के ऊपर ध्यान रखना चाहिए। देखिए क्या ज़रूरी है, अगर आप मेल सेक्सुअल वीकनेस से छुटकारा चाहते हैं तो कौन सी एक्सरसाइज आपको करनी चाहिए। सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि आपको प्राणायाम ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपका माइंड थोड़ा सा फ्रेश रहे, बिकॉज सेक्सुअल वीकनेस कई बार साइकोलॉजिकल ज़्यादा होती है, इसलिए आपको अपने माइंड को फ्रेश रखना ज़रूरी है। प्राणायाम के ऊपर ज़रूर फोकस करिए, अनुलोम विलोम प्राणायाम ज़रूर करिए, कोशिश करें भस्त्रिका प्राणायाम आप ज़रूर करें। उसके साथ में अगर आप कर पाते हैं तो कपालभाति प्राणायाम भी करें। फिर आप हाई इंटेंसिटी, अगर आप यंग हैं तो आप हाई इंटेंसिटी कार्डियो एक्सरसाइज कर सकते हैं, नहीं तो सिर्फ केवल आप वॉक करने की कोशिश करें और एटलीस्ट 3000 कदम के आसपास पर डे 3000 स्टेप्स की वॉक आप ज़रूर करें।
ये मिनिमम है जो कि आपको ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा डाइट की रही बात तो देखिए हमेशा याद रखिए वीकनेस को इम्प्रूव करने के लिए सिर्फ प्रोटीन ही एक इकलौती डाइट नहीं है। बहुत सारे लोग मैंने देखा है गलती करते हैं कि हम नॉन वेजिटेरियन हैं तो हमें वैसे भी दिक्कत नहीं होगी, ऐसा नहीं है। आपको एक प्रॉपर न्यूट्रिशियस डाइट चाहिए जिसमें आपको प्रोटीन्स की भी रिक्वायरमेंट है। अगर आप प्रोटीन लेते हैं तो चाहे आप वेजिटेबल प्रोटीन लें या प्लांट प्रोटीन लें या फिर आप जो एनिमल प्रोटीन है उसे प्रेफर करते हैं, नॉन वेजिटेरियन है, तो आप ये कोशिश कीजिए कि वो प्रोटीन या तो बॉइल्ड होना चाहिए या रोस्टेड होना चाहिए। फ्राइड प्रोटीन के ऊपर कोशिश ना करें, उसके ऊपर इंक्लाइन ना करें। दूसरा, आपको फ्रूट्स की क्वांटिटी भी प्रॉपर चाहिए ताकि आपकी बॉडी में मल्टी विटामिन्स की कमी ना हो। उसके लिए विटामिन सी, खट्टे फल थोड़े से ज़रूर खाइए ताकि आपको विटामिन सी ज़रूर मिले। जैसे संतरा ज़रूर खाइए, अगर आपको कीनू मिल रहा है कीनू खाइए, कीवी ज़रूर खाइए। साथ में फाइब्रस फल भी आपको चाहिए, जैसे एप्पल, एक एप्पल आप ज़रूर लीजिए, थोड़ा सा पपीता ज़रूर लीजिए, बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे साग, इस समय सारे साग सर्दियों में मौजूद रहते हैं, तो आप जो भी साग आपको मिल रहा है, चाहे मूली का मिल रहा है, चाहे पालक का मिल रहा है, चाहे मेथी का मिल रहा है, बथुए का मिल रहा है, कोई ना कोई एक साग आप ज़रूर खाएं। मिल्क प्रोडक्ट्स अगर आप लेना पसंद करते हैं तो कोशिश करिए कि मिल्क प्रोडक्ट्स में घी अपनी डाइट में ज़रूर इंप्रूव करें। अगर आप एक टेबलस्पून घी पर डे यूज़ कर रहे हैं, ऊपर से डाल के, चाहे रोटी में लगा के चाहे सब्जी में डाल के, वो आपको एक बहुत अच्छी स्ट्रेंथ देगा। तो आई होप कि मैंने जो भी आपको बातें बताई है ना कि अगर आप r41 से सबसे अच्छे रिजल्ट्स चाहते हैं तो डाइट भी चाहिए, एक्सरसाइज भी चाहिए, r41 भी चाहिए, और इसके साथ में आपकी तकलीफ़ों को हिसाब से जो आपकी कंप्लेंट्स हैं उसके हिसाब से जो सूटेड मेडिसिन है सिम्टमेटोलॉजी के हिसाब से वो चाहिए। तो जब आप इन चार चीज़ों को एक साथ कंबाइन करेंगे तो जो आपके पास एक रिजल्ट निकल के आएगा ना, वो रिजल्ट क्विक होगा, जल्दी भी मिलेगा, दवा भी कम खानी पड़ेगी, और जो आप एक्सपेक्ट करते हैं एक दवा से कि मुझे मुझे इस दवा से ये फ़ायदा मिले, वो फ़ायदा आपको r41 से ज़रूर मिलेगा। अब बात आती है डोसेज की, r41 कैसे लेनी चाहिए। अगर आप देखिए यहाँ पर मैं एज वाइज आपको डोसेज बताता हूँ। अगर आप यंग हैं, मतलब अगर आपकी एज 30 इयर्स से कम है और अगर आपको इस तरह की परेशानी महसूस होती है तो आप r41 at least 15 drops दिन में 3 बार के हिसाब से कुछ दिनों तक ज़रूर लीजिए और डॉक्टर के परामर्श के हिसाब से इसकी डोसेज को बदलिए। फिर अगर आपकी एज 30 इयर्स से लेके लगभग 50 इयर्स के बीच में है तो आप कोशिश ये करिए कि आप यही दवा लगभग 15 drops दिन में 2 बार के हिसाब से यूटिलाइज़ करें, इससे आपको काफ़ी इंप्रूवमेंट आएगा। और अगर आपको लगता है कि मुझे रेगुलर इसे लेना चाहिए तो आप इसे 10 drops दिन में 3 बार के हिसाब से भी यूज़ कर सकते हैं।
अब अगर आप एक ओल्ड एज पेशेंट हैं तो ऑब्वियस बात है 50 प्लस की जब आपकी एज हो गई तो कई सारी और भी परेशानियां आपको साथ में हो सकती हैं, उनका भी ध्यान रखना है और फिर इस दवा को भी लेना है। तो इसलिए इसकी डोसेज को हमेशा लिमिटेड रखेंगे, दिन में दो बार के हिसाब से रखेंगे और केवल टेन drops तक लिमिट करेंगे। तो आप इसे टेन drops दिन में दो बार के हिसाब से लीजिए तो आपको ज़्यादा बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आई होप कि मैंने इस वीडियो में जो आपको जानकारी दी थी बहुत ही इंपॉर्टेंट थी, आपको मेरी बात समझ में आई हो तो मुझे सिर्फ एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू.